नमस्कार, आज की इस वीडियो क्लास में हम लोग राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के बारे में बात करेंगे। और आप लोगों से मैं हमेशा कह रहा हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आपका UPSC, ias, सिविल सर्विस हो, या फिर आपके स्टेट PCS के एग्जाम हो, या आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इनके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। इस तरह के जो आपके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं उनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और एक महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से आपकी प्ले लिस्ट सूची बना रखी है, उसी में सभी संगठन आपको मिल जाएंगे, उन्हें वहां जाकर आप लोग देख भी जा सकते हैं। इसे आप लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? National commission for the protection of child rights की बात हो रही है, बच्चों के अधिकारों की बात हो रही है। किसकी? बच्चों के अधिकारों की बात हो रही है। इसे आप लोग शॉर्ट में NCPCR के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको याद रखना है। अगर हम लोग राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की बात करें तो इसकी स्थापना मार्च 2007 में स्थापित राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग भारत में बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए एक महत्वपूर्ण निकाय है। महत्वपूर्ण क्या है? संगठन है ये NCPCR। क्या है? एक महत्वपूर्ण बाल संगठन है जो बच्चों के अधिकारों की बात करता है। और 2007 में इसकी स्थापना हुई थी, ये डेट भी आप लोग याद रखिएगा, क्या करिए, याद रखिएगा। और इसे 2005 के बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अधिनियम के वैधानिक आदेश के रूप में स्थापित किया गया था। अगर आप लोगों से ये पूछे कि किस एक्ट के तहत राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना हुई थी, तो आप लोगों को याद रखना है कौन सा एक्ट है ये। आप देखेंगे कि बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के तहत, और नई दिल्ली में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। कहाँ? नई दिल्ली में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। अगर आपसे अध्यक्ष की बात करें तो याद रखिए शांता सिन्हा पहले अध्यक्ष थे इसके, शांता सिन्हा इसके पहले अध्यक्ष थे। और आप लोग जब देख रहे हैं इस क्लास को, उस समय कौन अध्यक्ष है ये आप लोगों को नीचे बताना है। ये भारत सरकार का महिला एवं बाल विकास मंत्रालय इस संगठन का प्रभारी है। ये भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कि जो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग है किस मंत्रालय के अंडर में काम करता है, तो यह है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। आयोग का अधिदेश यह सुनिश्चित करना है कि सभी कानून, नीतियां, कार्यक्रम और प्रशासनिक तंत्र भारतीय संविधान में सन्निहित बाल अधिकार दृष्टिकोण के अनुरूप हो या नहीं हो रहा है। और अधिनियम के तहत एक बच्चे को जीरो से अठारह वर्ष की आयु के व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है इसमें कि बच्चों के अधिकार तो बच्चे कहां तक आप देखिए लागू होगा, जीरो से लेकर अठारह वर्ष की आयु के जो भी बच्चे रहेंगे उन्हें बच्चों के रूप में परिभाषित करता है। जबकि NCPCR को लगता है कि केवल कुछ बच्चों को टारगेट करना महत्वपूर्ण है। यह तर्क देता है कि कई कमजोर बच्चों को अलग करना जो निर्दिष्ट या टारगेटेड समूह में फिट नहीं होते हैं, ये एक गलती भी मानी जाती है इसकी। और जब इसे लागू किया जाता है तो सभी बच्चों तक पहुंचने का लक्ष्य खतरे में पड़ जाता है और समाज बच्चों के अधिकारों के उल्लंघन को सहन करना जारी रखता है। अब बात करेंगे हम लोग इसके उद्देश्य की कि आखिर इसका उद्देश्य क्या है इसकी स्थापना का, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब किसी संगठन को बनाया जाता है तो उसका कोई उद्देश्य तो जरूर रहता है ना। तो इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि सभी कानून, नीतियां, कार्यक्रम और प्रशासनिक तंत्र भारत के संविधान और बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में निहित बाल अधिकारों के दृष्टिकोण के अनुरूप है या नहीं है। और संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो आप सभी जानते हैं यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। 24 अक्टूबर 1945 में स्थापना हुई थी और आप देखेंगे कि न्यूयॉर्क में यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। आयोग एक अधिकार आधारित दृष्टिकोण की कल्पना करता है जो राष्ट्रीय नीतियों और कार्यक्रमों के साथ साथ राज्य, जिला और ब्लॉक स्तर पर सूक्ष्म प्रतिक्रियाओं के साथ साथ प्रत्येक क्षेत्र की विशिष्टता और क्षमताओं के लिए जिम्मेदार है। क्या है? जिम्मेदार है। और प्रत्येक बच्चे तक पहुंचने के लिए यह समुदायों और घरों में गहरी पैठ चाहता है और यह आशा करता है कि जमीन पर प्राप्त जमीनी अनुभवों को सभी उच्च स्तरीय अधिकारियों द्वारा ध्यान में रखा जाएगा। और नतीजतन आयोग राज्य को एक आवश्यक भूमिका निभाने के साथ साथ प्रभावी संस्था निर्माण प्रक्रियाओं, स्थानीय और सामुदायिक स्तरों पर विकेंद्रीकरण के लिए सम्मान और बच्चों और उनकी भलाई के लिए एक व्यापक सामाजिक चिंता के रूप में मानता है। और इसकी अगर हम लोग संरचना की बात करें कि इसमें कौन-कौन होता है शामिल, तो सरकार ने एक सदस्यीय अधिनियम द्वारा, आप देखते हैं कि संसदीय सरकार ने एक संसदीय अधिनियम द्वारा NCPCR की स्थापना की गई है। और आयोग में एक तो अध्यक्ष होता है, छह सदस्य होते हैं, तो ये जरूर याद रखिएगा, एक अध्यक्ष होता है और छह सदस्य होते हैं। तो टोटल आप लोग इस तरह से देखेंगे टोटल सात व्यक्ति होते हैं इसमें, और जिनमें से आप देखिए जो सदस्य हैं इनमें से कम से कम दो महिलाएं होनी चाहिए। क्या दो महिलाएं भी अनिवार्य है। सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। ये आप लोगों से जरूर पूछेगा कि सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। जबकि आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा गठित तीन सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर की जाती है। ये आपको याद रखना है। अध्यक्ष वह हो सकता है जिसने जिसने बच्चों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए उत्कृष्ट कार्य किया हो। छह सदस्यों को प्रतिष्ठित, अनुभवी, ईमानदार और अनुभव वाले व्यक्तियों में से नियुक्त किया जाना चाहिए जिनका संबंध निम्नलिखित क्षेत्रों में से हो। इसमें आप देखिए शिक्षा है, बाल स्वास्थ्य देखभाल, कल्याण या फिर बाल विकास से जुड़ा हुआ हो, किशोर न्याय न्याय या उपेक्षित या उपेक्षित बच्चों या विकलांग बच्चों की देखभाल से जुड़ा हुआ हो, बाल श्रम या संकटग्रस्त बच्चों का उन्मूलन से जुड़ा हुआ हो, बाल मनोविज्ञान या फिर आप देखेंगे समाजशास्त्र से जुड़ा हुआ हो, बच्चों से संबंधित कानूनों से भी उसका जुड़ाव हो, अनुभव हो। और अगर हम लोग अध्यक्ष और सदस्यों के कार्यकाल की बात करें तो आप देखेंगे सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा तीन साल के लिए की जाती है। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए। लेकिन अध्यक्ष और सदस्य दो कार्यकाल से अधिक के लिए पद धारण नहीं करेंगे, यानी कि दो कार्यकाल के लिए इनका चुनाव हो सकता है, उसके बाद पद धारण नहीं करेंगे। तो आप देखेंगे कि एक बार तीन साल हो गया, दूसरी बार तीन साल हो गया, इस तरह से। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि ये उस पद पर नहीं रह सकते हैं। और आयोग में सेवा करने के लिए अधिकतम आयु अध्यक्ष के लिए आप देखिए पैंसठ वर्ष रखी गई है और सदस्यों के लिए साठ वर्ष निर्धारित की गई है। ये जरूर आपको याद रखना है। आयोग में सेवा करने के लिए अधिकतम आयु अध्यक्ष के लिए पैंसठ साल, जब तक वो पैंसठ साल का नहीं हो सकता है, हो जाता, तब तक वो कार्य कर सकता है अपना। और सदस्यों में आप देखेंगे बासठ वर्ष निर्धारित की गई है। यहाँ एक और आप लोग उदाहरण के जरिए समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि आपकी नियुक्ति तिरसठ साल की उम्र में होती है, आप देखेंगे कि दो साल बाद आपकी पैंसठ उम्र हो जाएगी तो आपको पद छोड़ना होगा। क्या छोड़ना होगा? दो साल भी, दो साल बाद ही आपको पद छोड़ देना होगा, क्योंकि आप पैंसठ साल के हो जाएंगे। और आप देखेंगे कि अगर मान लीजिए आपकी आयु छप्पन साल की है तब आपकी नियुक्ति अध्यक्ष के रूप में हो जाती है, तो तीन साल करेंगे आप लोग, छप्पन तीन अंठावन, फिर आप देखते हैं कि एक और कार्यकाल आप पूरा कर सकते हैं, तो अंठावन तीन इकसठ पूरा कर लेंगे आप लोग। तो ये जरूर याद रखा करिएगा। और सदस्यों के लिए साठ वर्ष निर्धारित की गई है। और इनके इस्तीफा की बात करें तो अध्यक्ष या सदस्य किसी भी समय केंद्र सरकार को लिखित त्याग पत्र लिखकर अपने पद से त्याग पत्र दे सकता है। कौन? बाल राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष और सदस्य केंद्र सरकार को पत्र लिखकर अपना त्याग पत्र दे सकते हैं। इन्हें हटाने की बात करें, निष्कासन की, इन्हें हटाया भी जा सकता है। अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को हटाना केंद्र सरकार द्वारा किया जा सकती है यदि अध्यक्ष या ऐसे अन्य सदस्य को दिवालिया घोषित किया जाता हो। अब आप देखिए पागलों का क्या काम रहेगा, तो उसी की बात हो रही है। या कार्यालय के अपने कार्यकाल के दौरान अपने आधिकारिक कर्तव्यों के बाहर किसी भी भुगतान रोजगार में लगा हुआ पाया जाता है तब भी उसे हटाया जा सकता है। या फिर आप देखिए प्रावधानों के अनुसार कार्य करने में अक्षम या कार्य करने से इनकार कर देता है तब भी उसे हटा दिया जाएगा। उसका काम क्या है, उसे उन्हीं कामों के लिए तो रखा गया है, अगर वही काम नहीं करेगा तो क्या, क्या मतलब है उसका। या फिर आप देखेंगे सदस्य विकृत मस्तिष्क का हो और ऐसा न्यायालय द्वारा घोषित किया गया हो तब भी उसे हटाया जा सकता है, दिमाग की। और या फिर आप देखिए अपने पद का इस प्रकार दुरुपयोग किया हो कि यह जनहित के लिए हानिकारक हो, अब आप देखिए दुरुपयोग करेगा तो उसका क्या काम है, उसे भी हटा सकते हैं। या फिर आप देखेंगे किसी भी किसी अपराध के लिए दोषी ठहराया गया हो, कारावास की सजा दी गई हो और जिसमें नैतिक अक्षमता शामिल हो, उसे भी हटाया जा सकता है। या फिर आप देखिए बिना किसी पूर्व सूचना के आयोग की लगातार तीन बैठकों में से अनुपस्थित है तो उसे भी हटाया जाएगा।
तो ये निष्कासन की बात हो गई, हटाने की प्रक्रिया जो है उसकी बात हो गई। इसके बारे में मुझे लगता है कि इतने पॉइंट आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग से, तो आप लोग उनके जवाब बहुत ही आसानी से दे देंगे। ठीक है, अब आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए, आप लोग बता सकते हैं। किसी और संगठन के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं।